Welcome to IACT WiFi Academy computer institute में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज हम बात करेंगे कंप्यूटर what is memory, यानी कंप्यूटर की मेमोरी क्या होता है। कंप्यूटर की मेमोरी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। और जो न्यू व्यूवर्स हैं, जो न्यू व्यूवर्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में जो नीचे रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन है उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इससे क्या होगा दोस्तों, जो भी आने वाला वीडियो रहेगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलता रहेगा और आप अच्छे से अच्छे टॉपिक का आप देख करके और अच्छे नॉलेज प्राप्त कर सकते हैं। <clears throat> इसका तुरंत ही आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाता है। तो देखिए, आज हम डिस्कस करेंगे Computer Memory, जो हमारे कंप्यूटर की मेमोरी होती है, अर्थात जिसको कंप्यूटर की याददाश्त कहा जाता है। <clears throat> जिस तरह से एक मानव शरीर में कुछ बातों को याद करने के लिए मस्तिष्क होता है, उसी तरह से कंप्यूटर सिस्टम में भी सभी डाटा को मैनेज करने के लिए, इन फ्यूचर देखने के लिए हमारे कंप्यूटर की एक मेमोरी होती है। हमारे कंप्यूटर का एक मेन हिस्सा एक इन मेमोरी होती है। जिस तरह से हमारे मानव शरीर में 90% कंट्रोल हमारे ब्रेन का होता है, हमारी मेमोरी का होता है, उसी तरह से हमारे पूरे कंप्यूटर सिस्टम में 90% ही हमारा सिस्टम जो है उसको कंट्रोल करके रखता है ब्रेन अर्थात मेमोरी। अगर भाई जिस मनुष्य का कंट्रोल माइंड डिस डिस्टर्ब हो जाएगा तो क्या भाई डिस्टर्ब हो जाएगा तो वो क्या है, पागल जैसे बिहेव करने लगता है। इसी तरह से हमारा जो 90% कंट्रोल होता है वो ब्रेन पे होता है, यानी मस्तिष्क पे। मानव शरीर में 90% जो बॉडी कंट्रोल होता है वो ब्रेन पर निर्भर करता है। अगर आपका ब्रेन सही रहेगा तो उसी तरह से रहेगा। तो आज हम वही चीज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों, और बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, बहुत अच्छे से हम डिस्कस करेंगे आज। अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे तो मेमोरी से संबंधित एक भी आपका क्वेश्चन, एक भी डाउट आपका नहीं रहने का है। इस वीडियो में हम प्रत्येक डाउट को क्लियर करते हुए चलेंगे। मेमोरी से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछ ले आपसे तो कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी आपकी नहीं रहने वाली है। प्रत्येक डाउट को आज हम इस टॉपिक में बिल्कुल क्लियर करेंगे। मेमोरी से संबंधित किसी भी कंपटीशन एग्जाम में, अर्थात किसी भी कंप्यूटर लेवल में आपका एग्जाम आता है तो आप उससे तुरंत ही आप डिस्कस कर सकते हैं, तुरंत ही उसको सॉल्व कर सकते हैं, उसका आंसर दे सकते हैं।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे what is memory, यानी मेमोरी क्या है। जिस तरह से हमारे कंप्यूटर की याददाश्त को हम मेमोरी कहते हैं, यानी हम किसी भी प्रकार के डाटा को मैनेज करने के लिए अर्थात इन फ्यूचर उस डेटा को देखने के लिए हम क्या करते हैं, मेमोरी में हम अपने डेटा को रखते हैं, जिससे हम इन फ्यूचर कभी भी उस डेटा को देख सकें। यानी हमारे कंप्यूटर की एक मेमोरी एक याददाश्त के रूप में कार्य करती है। इसी चीज को हम आज डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं। अब बात करेंगे टाइप्स ऑफ मेमोरी। मेमोरी कितने प्रकार की होती है? तो दोस्तों हमारे पास मेमोरी के मेमोरी जो हमारे पास मेमोरी होती है वह दो प्रकार की होती है। अब पूछेगा भाई मेमोरी कितने प्रकार की होती है, तो मेमोरी हमारे दो ही प्रकार होते हैं। मेमोरी के दो ही प्रकार होते हैं। एक होता है हमारे पास सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी, और दूसरा होता है हमारे पास Primary Memory. देखिए हमारे मेमोरी के दो प्रकार होते हैं, एक Primary Memory, एक सेकेंडरी मेमोरी। अब एक आ जाता है हमारे पास Primary Memory. Primary Memory का कार्य क्या रहता है और सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है, उस चीज के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। अब अब इन चीजों के भी क्या है, प्रकार हैं। जिस तरह से मेमोरी हमारे पास कितने प्रकार हैं, दो प्रकार हैं। कौन कौन से, Primary Memory, इधर सेकेंडरी मेमोरी। अब Primary Memory के भी दो टाइप्स हैं, अर्थात दो प्रकार हैं हमारे पास Primary Memory के। अब वो कौन कौन से हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। भाई इसके भी हमारे पास दो प्रकार हैं। आप इस डायग्राम के देख करके आप खुद अच्छे से समझ जाएंगे। और भाई Primary Memory के भी हमारे पास दो प्रकार हैं, जिसको बोलते हैं भाई एक होता है हमारे पास रैम और एक होता है हमारे पास रोम। अगर क्वेश्चन पूछता है Primary Memory कितने प्रकार की होती है, तो दोस्तों दो ही प्रकार की होती है, रैम और रोम, Primary Memory और सेकेंडरी मेमोरी। अब रैम के कितने प्रकार होते हैं उस चीज को भी हम डिस्कस कर लेते हैं। रैम के टाइप्स होते हैं हमारे पास दो, एक होता है हमारे पास एस रैम और एक होता है हमारे पास डी रैम। देखिए एस रैम का मतलब होता है स्टेटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और डी रैम का मतलब होता है डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसी तरह से हमारे पास रोम के भी प्रकार हैं। रोम के हमारे पास थ्री टाइप्स होते हैं, जैसे हमारे पास पी रोम है, उसके बाद वैज्ञानिकों ने ई पी रोम को डेवलप किया, उसके बाद हमारे पास डबल ई पी रोम है, डबल ई पी रोम। तो ये हमारे टाइप्स हो जाते हैं Primary Memory के। अब हम बात कर लेते हैं भाई सेकेंडरी मेमोरी के कौन कौन से टाइप्स हैं। सेकेंडरी मेमोरी के जो एग्जाम्पल हैं वो एच डी डी है, एस एच डी है, पेन ड्राइव है। जो सबसे ज़्यादा फेमस क्या होता है सेकेंडरी मेमोरी में, पेन ड्राइव होता है। अर्थात बिना इलेक्ट्रिसिटी पावर दिए भी आप पेन ड्राइव का यूज कर सकते हैं। फ्लोपी है, तो ये सभी क्या है, सीडी है, ये सभी क्या है हमारे पास पेन ड्राइव अर्थात सेकेंडरी मेमोरी के उदाहरण है। जिस तरह से आप एक अपना पास फोन रखते होंगे, जो पिछले टाइम पहले जो कीपैड फोन यूज किए होंगे आप, तो उसमें क्या था बेटा, आप जो उसकी मेमोरी है ऑलरेडी वो तो है ही, अगर आपको किसी तरह का अलग से अगर डेटा को आपको मैनेज करना है, कोई सॉन्ग अगर आपको उसमें डाल करके रखना है, तो हम एक मेमोरी कार्ड का यूज करते थे, जिसे हम अक्सर बोल देते हैं चिप। वो एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड कहलाता है, यानी जो उसके अंदर लगा है कार्ड वह तो है ही, उसको बोलते हैं Primary Memory. जो एक्स्ट्रा यानी एक्स्ट्रा चीजों को रखने के लिए हम एक्सटर्नल मेमोरी का यूज करते हैं, जिसको सेकेंडरी मेमोरी कहा जाता है। अब इसके उदाहरण हो सकते हैं भाई, हमारे पास एच डी डी है, अब भाई Computer रहेगा, Computer में हम सेकेंडरी मेमोरी जिसको बोलते हैं हार्ड डिस्क, सेकेंडरी मेमोरी के रूप में यूज करते हैं hard disk drive. H D D का मतलब होता है hard disk drive. S S D, H D D का ही लेटेस्ट वर्जन क्या है, एस एस डी आ चुका है। प्रेजेंट टाइम में, वर्तमान समय में एच डी डी का लेटेस्ट वर्जन एस एस डी आ गया है दोस्तों। एस एस डी का मतलब होता है सॉलिड स्टेट ड्राइव, अर्थात देखो इसका मतलब क्या है, जो एच एच डी डी और एस एस डी की तुलना में दोनों में बहुत ज्यादा फर्क होता है। भाई ये इससे तीन गुना महंगा है, ये आपको एक दो हजार का मिलेगा तो ये आपको जो है सात हजार रुपए का मिलेगा एस एस डी। तो इसमें बहुत ज्यादा डिफरेंट हो जाता है, यानी तीन गुना महंगा मिलेगा ये आपको। और बात इसकी भी है कि भाई जब एच डी डी आप परचेस करने के लिए जाएंगे तो इसको खराब होने की बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। अगर हल्के से भी अगर गिर जाता है H D D hard disk drive तो ये क्या है, खराब हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर सेंसर लगे होते हैं, एक सीडी लगी होती है जिसको थोड़ा सा भी गिरने पर भी ये हमारा खराब हो सकता है। लेकिन एस एस डी की तुलना में हमारा जो एस एस डी है वो एक सॉलिड स्टेट ड्राइव है, इसको बहुत ज़्यादा यानी हमारा बहुत टाइम तक इसमें डाटा रह सकता है, ये हमारा डाटा खराब नहीं होता और ये जल्दी खराब भी नहीं होती हैं। पेन ड्राइव, पेन ड्राइव अक्सर आप सभी यूज किए होंगे भाई। फ्लोपी, फ्लोपी पहले टाइम में हम यूज किए करते थे। सीडी, सीडी का मतलब होता है कंपैक्ट डिस्क, एक जो सीडी डीवीडी में चलाते थे, सीडी जो रिकॉर्ड जिसको बोलते हैं, ये भी क्या है, एक सेकेंडरी मेमोरी का उदाहरण होता है। और इसी तरह से हमें ये सेकेंडरी मेमोरी यानी एक्सटर्नल मेमोरी के उदाहरण है। किसी भी डाटा को एक्स्ट्रा रखने के लिए आप, आपके पास स्मार्टफोन भी होंगे भाई, क्या है स्मार्टफोन के अंदर रैम आती है फोर जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी आपकी रोम हो गई। उसके अलावा भी हमें डाटा को अलग से रखने के लिए हम क्या करते हैं भाई, एक मेमोरी कार्ड परचेज कर लेते हैं मार्केट से। उस मेमोरी कार्ड को अपने फोन में लगा लेते हैं, उसमें अपना जो एक्सटर्नल डाटा है उसको रख लेते हैं, वही क्या कहलाती है, हमारी सेकेंडरी मेमोरी कहलाती है।
अब बात कर लेते हैं Primary Memory. Primary Memory के हमारे दो प्रकार होते हैं, रैम और रोम। रैम का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी, अर्थात इसमें रीड कर सकते हैं यानी चेंजेबल डाटा नहीं है, यानी इसको वर्सेटाइल मेमोरी बोलते हैं, इसको नॉन वर्सेटाइल मेमोरी कहा जाता है। भाई इसमें ये अस्थायी मेमोरी है। रैम कैसी मेमोरी है? एक अस्थायी मेमोरी है। रैम हमारा एक कुरियर बॉय की तरह कार्य करता है। भाई रैम यानी कंप्यूटर में जो भी कार्य आप कमांड देंगे वह रैम के हो, रैम से होकर के ही गुजरना होता है उसे। पहले रैम में जाएगा, उसके बाद ही जो भी प्रोसेसिंग है आगे की प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो हमारा जो रैम है वह एक कुरियर बॉय की तरह कार्य करता है, यानी सब कुछ लाने ले जाने का कार्य रैम का रहता है, लेकिन अपने पास कुछ नहीं रखता। अब भाई जितनी देर आप कोई भी डाटा फाइल बनाए कंप्यूटर में, अगर उस फाइल को अगर आप परमानेंटली यानी इन फ्यूचर अगर उस डेटा को देखना चाहते हैं तब आपको जो है उसको सेकेंडरी मेमोरी में सेव करना पड़ेगा, अर्थात उसको कमांड देना रहेगा कंट्रोल एस, उसके साथ आप सेकेंडरी मेमोरी उसको सेव कर देंगे, तब आप इन फ्यूचर उस डेटा को देख सकते हैं। अगर आप कोई डेटा को कोई फाइल अगर आप क्रिएट किए हैं और अगर आप उसको सेव नहीं किए किसी वजह से इलेक्ट्रिसिटी अगर आपका कट हो जाता है तो क्या होगा, आपका डाटा भी लॉस हो जाएगा, क्योंकि रैम में जो डाटा रहता है वह हमारे लिए टेम्परेरी रहता है, अर्थात जितनी देर हम कंप्यूटर सिस्टम पर कार्य कर रहे हैं दोस्तों उतनी ही देर हमारे लिए कंप्यूटर रैम के अंदर डाटा है। किसी वजह से हमारी इलेक्ट्रिसिटी कट होती है तो हमारा डाटा भी लॉस हो जाता है। अगर उस डेटा को हम इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो उस डेटा को हमें परमानेंट यानी सेकेंडरी मेमोरी में सेव करना होता है, जिससे हम उसे भविष्य में कभी भी देख सकते हैं। तो ये रैम हमारी एक अस्थायी मेमोरी होती है, इसमें डाटा जितनी देर हम कंप्यूटर सिस्टम पर कार्य करते हैं दोस्तों उतनी ही देर हमारे कंप्यूटर सिस्टम में डाटा अवेलेबल रहता है। किसी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाती है तो हमारा डाटा भी लॉस हो जाता है। इस डेटा को परमानेंटली सेव करने के लिए अर्थात इन फ्यूचर देखने के लिए हमें सेकेंडरी मेमोरी में अर्थात एक्सटर्नल मेमोरी में सेव करना रहता है। अब भाई रैम के भी हमारे दो टाइप्स होते हैं दोस्तों, जिसे बोला जाता है एस रैम। एस रैम का मतलब होता है static random access memory, D RAM का मतलब होता है डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। अब इसी तरह से रोम है भाई, रोम क्या है भाई, रीड ओनली मेमोरी। एक बार को इसके अंदर एक जिसको बोलते हैं नॉन वोलेटाइल मेमोरी, किसी वजह से अगर हमारी इलेक्ट्रिसिटी कट भी हो जाती है तो इसके अंदर हम डाटा को थोड़ी देर के लिए मैनेज करके रख सकते हैं, यानी डाटा हमारा वापस आ सकता है। ये रीड कर लेती है, क्या है, read only memory, non versatile memory, अर्थात ये स्थायी मेमोरी, इसमें डाटा एक बार को रह सकता है हमारा। और इसके रोम के दोस्तों थ्री टाइप्स है, यानी तीन टाइप्स हैं। एक होता है P ROM, E P ROM, double E P ROM. P ROM का मतलब होता है programmable read only memory. E P ROM का मतलब होता है erasable programmable read only memory. Double E P ROM का मतलब होता है electronic erasable programmable read only memory. अब इनके बारे में हम समझ लेते हैं दोस्तों।
जब वैज्ञानिकों ने पी रोम को बनाया तो पी रोम का डाटा भाई एक बार आपने देखो जो नोकिया आप देखे होंगे, जो नोकिया फ़ोन रहता है तो उसमें जैसे ही ओपन करते हैं उसमें क्या है, उसका लोगो आता है, एक हाथ मिलाता है एक दूसरे से, तो वो क्या है भाई रोम के अंदर डाटा को डाला जाता है। यानी एक बार कंपनी जो डाटा लिख करके भेज दी वैसे ही हमारी डिवाइस कार्य करती है। अब आप रियलमी का फ़ोन लेंगे तो रियलमी का ही उसमें जब ओपन करते हैं तो लिख करके आता है, सैमसंग का लेंगे तो सैमसंग का आता है। तो क्या है कंपनी जो है उसको सिखा करके भेजती है, यानी कंपनी जो डाटा उसमें एक बार रीड लिख देगी वही डाटा को वह बार बार दोहराएगा। यानी कहने का मतलब यही है कि दोस्तों एक बार जो कंपनी सेट कर देती है उसमें डाटा किसी भी डिवाइस में वही प्रक्रिया हमारी चलती है। अब आप समझ लेते हैं किस तरह से सेट करती है उस चीज़ को। <coughs> मान लीजिए <coughs> आप कीपैड फ़ोन चलाए होंगे, कीपैड फ़ोन में जैसे आप स्मार्टफोन तो यूज करते ही हैं, स्मार्टफोन में जिस कंपनी का आप स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं उस कंपनी के स्मार्टफोन में जब आप फ़ोन को ओपन करते हैं तो उसमें देखते हैं आप रियलमी लिख करके आता है। क्यों आता है? क्योंकि उसकी जो मेमोरी है, रोम है, पी रोम है, उसके अंदर कंपनी ने सेट कर रखा है ऑलरेडी कि जब यूजर ओपन करे तो इस तरह से आना चाहिए लिख करके। पी रोम में क्या खराबी थी दोस्तों, इस चीज को हम समझ लेते हैं। जब वैज्ञानिक या किसी भी कंपनी में इस चीज को एक बार लिख दिया जाता था तो हम इसको मिटा नहीं सकते नहीं, नहीं सकते थे। जैसे आप देखे होंगे जो अखिलेश यादव जी ने जो लैपटॉप वितरण किया है उसमें पी रोम है, तो क्या है हम उस डेटा को जो वॉलपेपर लगा होता है वो इसी के अकॉर्डिंग होता है, यानी उसको हम रीड यानी हटा नहीं सकते यार, पूरे रोम को हटाना पड़ेगा, पूरी आईसी को हमें अलग करना रहेगा। तो पी रोम की एक खराबी थी कि हम जो डाटा एक बार कंपनी इसमें डाल दी है उस डाटा को दोबारा हम यानी रिमूव नहीं कर सकते, तो ये सबसे बड़ी खराबी थी। तो वैज्ञानिकों ने क्या काम करा, पी रोम की जगह ई पी रोम को लाया गया। भाई पी रोम की जगह किसको लिया है, ई पी रोम को लिया है। अब ई पी रोम में क्या था भाई, ई पी रोम में क्या था, erasable programmable read only memory. अर्थात ई पी रोम का मतलब होता है यानी हम डाटा तो इसमें रिमूव कर सकते थे, लेकिन कंडीशन थी कि भाई हम इस डेटा को पराबैंगनी प्रकाश से उजागर किया जाता था। भाई किस तरह से उजागर किया जाता था। अब इसमें एक कंडीशन और भी खराबी थी कि हमें पूरे कंप्यूटर सिस्टम को खोलना पड़ता था, उसके बाद मदरबोर्ड से इस आईसी को निकाला जाता था, उसके बाद हम उसको पराबैंगनी प्रकाश से उसको उजागर करके उस डेटा को रिमूव करके जब उसमें अन्य डाटा को डाला जाता था। तो ये बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट कार्य था। इससे जो है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में या कोई भी मेमोरी या डिस्टर्ब हो सकती थी कोई भी मशीनरी, तो ये भी बहुत ज़्यादा समस्या थी। रिमूव तो कर सकते थे लेकिन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट रूप से हम इसको रिमूव कर सकते थे। फिर उसके बाद में वैज्ञानिकों ने और इसकी खोज किए, भाई उस ईपी रोम की जगह क्या लिया है, double EP ROM. Double EP ROM का मतलब होता है दोस्तों electronic erasable programmable read only memory, अर्थात Double E P ROM का मतलब होता है कि इसमें हम डाटा को रिमूव कर सकते हैं, यानी जो डाटा है इसके अंदर उसको हम एक सॉफ्टवेयर के माध्यम से रिमूव कर सकते हैं। अर्थात अब हमें कंप्यूटर सिस्टम ओपन करने की, यानी उसके हार्डवेयर से हमें कुछ भी छेड़खानी करने की आवश्यकता नहीं होगी। वो कैसे? अब भाई हमारे पास डबल ई पी रोम है, electronic erasable programmable read only memory. अर्थात इसका मतलब होता है कि हम इस डेटा को इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से, अर्थात सॉफ्टवेयर के माध्यम से बिना किसी डिवाइस को ओपन किए, बिना किसी आईसी को निकाले, हम इस डेटा को रिमूव कर सकते हैं। जो डबल ई पी रोम रहेगा उसका डाटा को हम रिमूव कर सकते हैं और दूसरा डाटा को उसमें डाल सकते हैं। तो ये कंडीशन हमारे लिए आ चुकी, इस वजह से इसको डेवलप किया गया। अब भाई इनकी फुल फॉर्म होती है जो हम अभी बताए हैं। रोम का क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी। रोम को बोलते हैं रीड ओनली मेमोरी, मेमोरी। और इसके बाद भी प्रोग्रामेबल रोम, इसको बोल देते हैं प्रोग्रामेबल रोम। ईपी रोम का मतलब होता है इरेजेबल, इरेजेबल प्रोग्रामेबल, प्रोग्रामेबल रोम। देखिए रीड ओनली मेमोरी आग, आगे को लगा सकते हैं। इसके आगे क्या है भाई? इलेक्ट्रॉनिक लगा देना है। क्या है? इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक और सेम है ये प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अब एच डी डी का पूछ लेगा तो भाई क्या है इसकी? Hard disk drive, hard disk drive. H D D का मतलब होता है hard disk drive. S S D का पूछेगा तो इस सॉलिड, सॉलिड स्टेट ड्राइव, क्या हो जाएगा? Solid state drive. CD का क्वेश्चन पूछ लेता है, कई बार उसमें भी आ जाता है ट्रिपल सी के एग्जाम में। कॉम्पैक्ट, कॉम्पैक्ट डिस्क, क्या बोलते हैं? Compact disk. रैम का पूछ लेगा तो रैम का होता है random access memory, random access memory क्या होता है? Random access memory. इसी तरह से हमारे पास ये मेमोरी के प्रकार हैं, मेमोरी किस तरह से हमारे कंप्यूटर सिस्टम में कार्य करती है। आज के हम इस क्लास में आपको बताएं मेमोरी क्या महत्वपूर्ण हमारे, क्या इसके इम्पोर्टेंट वर्क रहते हैं मेमोरी के बारे में। अगर आपको ये वीडियोस के माध्यम से अच्छी जानकारी मिले है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि कोई भी आने वाला वीडियो होगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलता रहेगा। और जो न्यू व्यूवर्स हैं वो नीचे, अ, रेड कलर में सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब करें। और देखिए हम एक बात अक्सर आपसे कहते आए हैं कि इस चैनल पर आपको बहुत सारे रीजनिंग से, मैथ से संबंधित या कंप्यूटर से संबंधित, एक से एक ट्रिक से संबंधित आपको वीडियोस मिलते रहेंगे। तो दोस्तों इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे अगर आप सहयोग करेंगे तो दोस्तों हम आपके लिए बहुत ज़्यादा सहयोग करने वाले हैं। आप मेहनत कीजिए। और इस समय कोरोना काल में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता ही है स्टूडेंट्स को, क्योंकि कोचिंग संस्थाएं सब बंद रहती हैं तो ऑनलाइन ही पढ़ाई कर पाते हैं। तो हम चाहते हैं कि आपको एक से एक अच्छे से अच्छे टॉपिक आपको बताएं ऑनलाइन के माध्यम से, और आप अपने फ्यूचर को डेवलप कर सकें, आप अपना करियर बना सकें। तो बेटा अच्छे से मेहनत कीजिए, अपने कामयाबी के लक्ष्य को चूमिए, क्योंकि मेहनत एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। आप मेहनत करेंगे तो आपकी मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। परिश्रम कीजिए, मेहनत कीजिए, आप पढ़ाई पर फोकस कीजिए और आप एक दिन बिल्कुल लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि कहा गया है, देखिए मेहनत बताती है कि परिणाम कैसा होगा, वरना परिणाम तो बता ही देगा आपकी मेहनत कैसी थी बेटा। तो आप मेहनत कीजिए, मेहनत और लगन से आप पढ़ाई कीजिएगा तो आप बिल्कुल उस चीज़ को, बिल्कुल सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि देखिए सफलता असफलता में थोड़ा सा अंतर है। सफलता आपका परिचय दुनिया के को कराएगी, लेकिन असफलता दुनिया का परिचय आपको कराएगी। इसलिए आप सभी से हम कहना चाहेंगे बेटा आप सफल जरूर होइए, क्योंकि पतंग को पता होता है कि उसे एक दिन कचड़े के डिब्बे में जा, जाना है, उससे पहले उसे आसमान को छू करके दिखाना होता है। तो आप सफल जरूर होइए, क्योंकि देखिए हम सभी छात्र छात्राओं से कहना चाहेंगे अभी वक्त है, टाइम निकाल करके पढ़ लीजिए। अगर आप सोचिएगा कि आराम कर लें तो सारी ज़िंदगी आपको जो है परेशानी उठानी पड़ेगी, परेशानी उठानी पड़ेगी। अगर आप इस समय अगर आप पढ़ लेंगे, मेहनत कर लेंगे तो आप सारी ज़िंदगी जो है परेशानी उठानी आपको नहीं पड़ेगी। क्योंकि हर चीज़ का बेटा एक टाइम होता है, एक ड्यूरेशन होती है। अगर टाइम से, समय के साथ साथ अगर हम चलेंगे तो हम हर एक चीज़ की ऊंचाइयों को प्राप्त कर सकते हैं। अगर समय के साथ साथ नहीं चले तो समय खुद तय कर देगा आपको किस तरह से चलाना है। तो बेटा आप मेहनत कीजिए, अपने जो कामयाबी है उस चीज़ को प्राप्त कीजिए। क्योंकि आप जानते हैं भी वर्तमान समय में कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इस चीज़ की नीड है। तो आप उस ज्ञान को प्राप्त कीजिए जहाँ से हमें सफलता के 100% चांसेस हों, जहाँ से हमें सफलता प्राप्त हो। ठीक है, तो देखिए मेहनत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेहनत अगर आप कीजिएगा तो आप मेहनत करके आप उन लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं जो आपके जो आपके गोल्स हैं उनको प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे लिए कामयाबी होना। क्योंकि देखिए 97% लोग अर्थात सत्तानवे परसेंट लोग काम करते करते थक कर यानी हार कर काम करना छोड़ देते हैं और उन तीन परसेंट लोगों के लिए काम करना स्टार्ट कर देते हैं जिन्होंने कभी हार नहीं मानी। दोस्तों उन सत्तानवे परसेंट की कैटेगरी में आपको नहीं आना है, तीन परसेंट की कैटेगरी में आना है। तीन परसेंट लोग ही रह जाते हैं जो अपनी ज़िंदगी में कभी हार नहीं मानते। अगर आपको जो है इसी तरह से कामयाबी को अपनी हासिल करना है तो आपको मेहनत करके दिखाना होगा, अपनी सफलता को दिखाना होगा। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी शोर मचा दे, क्योंकि आप मेहनत को इतनी खामोशी से कीजिए जो कि जिस दिन आप कामयाब रहेंगे उस दिन आपका समाज में, क्षेत्र में नाम होगा। क्योंकि देखिए हर एक माता पिता के ड्रीम्स होते हैं कि भाई हमारा लड़का भी एक दिन कामयाब होगा और हमारा भी एक दिन नाम करेगा। तो बेटा अपने माता पिता के ड्रीम्स को कभी मत तोड़िएगा और कभी भी हमें अपने माता पिता के ड्रीम्स को किसी भी गर्ल्स ड्रीम गर्ल्स के लिए तो हमें कभी भी अपने माता पिता के ड्रीम्स को नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। क्योंकि आपके लिए इतना कुछ किए हैं, आपको इतनी एजुकेशन इतना महंगा हो चुका है भाई, इतना मेहनत से आपको पढ़ा लिखा रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है, एक उनका उनकी एक आशा है कि बेटा आप जो हैं बिल्कुल सक्सेस होंगे और हमारा एक दिन नाम करेंगे। तो बेटा उनके ड्रीम्स को, अपने उनके सपनों को कभी मत तोड़िएगा आप। हम सभी छात्र छात्राओं से यही कहना चाहते हैं, आप इससे अच्छा अगर आप पढ़ रहे हैं तो उनके ड्रीम्स को आप ज़रूर पूरा कीजिए, क्योंकि बहुत अक्सर ऐसे छात्र हैं जो बहुत ग्रेजुएशन डिग्री आप प्राप्त कर रखे हैं लेकिन थोड़ी लापरवाही करते हैं बाहर जा कर के और वो अपने सपनों को साकार नहीं कर पा पाते, क्योंकि इससे गलत मैसेज जाता है समाज के क्षेत्र में, कभी उसका लड़का सक्सेस नहीं हो, उसने इस तरह से ग्रेजुएशन कर रखे हैं। तो बेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए, कम से कम अगर आप पढ़ रहे हो तो सक्सेस होकर दिखाइए, या फिर उससे अच्छा पढ़िए मत, क्योंकि इससे समाज के अंदर नेगेटिव संदेश नहीं जाएगा। अगर आप पढ़ रहे हैं, किसी भी कार्य को कर रहे हैं, तो एक दृढ़ संकल्प ले लीजिए कि हाँ मुझे भी कामयाब होना है, मुझे भी सफल होना है, तो आप बिल्कुल, हम गारंटी से बोल रहे हैं, आप सफल हो जाएंगे। एक लगन के साथ आप मेहनत कीजिए और कर दिखाइए कुछ ऐसा जो करना चाहें, दुनिया करना चाहें आपके जैसा। कुछ कर दिखाइए ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। तो इसी तरह से आप मेहनत कीजिए। तो दोस्तों आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।